नमस्कार, ज्ञानगंज में आपका स्वागत है। कल हमने शिव स्वरोदय ग्रंथ का पाठ प्रारंभ किया था। ये ग्रंथ श्वासों से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण योग ग्रंथ है और यदि हम इसको समझ लेते हैं तो हम अपनी श्वासों, अपने प्राण, अपने ब्रह्मांड से संबंध, इन सबको जान सकते हैं और अपने शरीर और मन दोनों को पूर्णतः स्वस्थ रख सकते हैं। तो इस ज्ञान को हमें धीरे धीरे समझना होगा। अभी तक पिछले अंक तक हमने देखा था कि पार्वती जी शिव जी से प्रश्न करती हैं। अब शिव जी इसका क्या उत्तर देते हैं, इस पर हम विचार करेंगे। तो अब प्रस्तुत है शिव स्वरोदय का चौथा श्लोक। तीन श्लोकों तक हमने कल के भाग में देखा था, चौथा श्लोक आज देखते हैं। तो चौथा श्लोक है शिव उवाच। शिव जी कहते हैं, तत्वाद् ब्रह्मांडमुत्पन्नं तत्त्वेन परिवर्तते, तत्त्वे विलीयते देवी तत्वाद् ब्रह्मांड निर्णयः। यह शिव स्वरोदय का चौथा श्लोक हुआ। अब इसका अर्थ समझ लेते हैं। तो शिव जी पार्वती जी से कहते हैं, हे देवी, यह संसार तत्वों से उत्पन्न हुआ है और उन तत्वों के द्वारा ही इसका परिवर्तन, पालन एवं उन्हीं में ये विलीन भी हो जाता है। इस प्रकार इस संसार के विषय में निर्णय उक्त तत्वों के द्वारा ही होता है। तो इस श्लोक में शिव जी हमें तत्वों की महत्ता बता रहे हैं कि संपूर्ण सृष्टि तत्वों से ही उत्पन्न होती है, तत्वों से ही पालित पोषित होती है और अंत में तत्वों में ही मिल जाती है। तो इस प्रकार हमने देखा कि तत्वों द्वारा इस संपूर्ण सृष्टि का निर्माण, पालन और विनाश भी होता है। तो इस श्लोक को ठीक से हम समझ लेते हैं। तत्वाद ब्रह्मांड मुत्पन्नम, अर्थात तत्वों से ही ये ब्रह्मांड, पूरा यूनिवर्स उत्पन्न हुआ है। तत्वेन परिवर्तते, तत्वों से ही परिवर्तित हो जाता है। ये तो आपको भी पता होगा कि विभिन्न तत्वों के परमाणु विभिन्न तत्वों से क्रिया करके विभिन्न पदार्थ बनाते हैं। तो परिवर्तन सृष्टि में जितना भी होता है वो सब तत्वों के द्वारा ही होता है। ये एलिमेंट्स, ये मुख्य पांच तत्व जो हमारे पूरे ब्रह्मांड का निर्माण करते हैं, इन्हीं के द्वारा ही पालन होता है और इन्हीं के द्वारा निर्माण होता है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। तत्वे विलीयते देवी तत्वाद ब्रह्मांड निर्णय। तत्वे विलीयते देवी, विलय माने मिल जाना, तो तत्व अंत में तत्वों में ही मिल जाते हैं। देवी तत्वांड ब्रह्मांड निर्णय, यानी ब्रह्मांड का निर्णय भी यही होता है। ब्रह्मांड का निर्णय कैसे कि तत्व अपने आप ही विभिन्न विभिन्न पदार्थों का निर्माण करते हैं। हर पदार्थ अलग-अलग तत्वों से बना हुआ है। उन तत्वों के परमाणुओं में क्रिया द्वारा दूसरे तत्वों का निर्माण और पालन होता है। फिर समय आने पर वो सभी तत्व परिवर्तित होकर दूसरे तत्वों में मिल जाते हैं। इसी प्रकार ये ब्रह्मांड का जो निर्णय है ये तत्वों के द्वारा ही किया जाता है। कहने का अर्थ यह है, ब्रह्मांड का निर्णय तत्वों के द्वारा कैसे किया जाता है कि ब्रह्मांड में जितनी भी हम निर्माण देख रहे हैं, जितनी भी सृष्टि देख रहे हैं, जितने भी कीट पतंगे, कीड़े मकोड़े, जीव जंतु, बैक्टीरिया, वायरस, मनुष्य, पेड़ पौधे, पृथ्वी, पहाड़, विभिन्न ग्रह, जितने हम देख रहे हैं ये सब तत्वों के द्वारा ही उत्पन्न हुए हैं। तत्वों के द्वारा ही ये बदलते रहते हैं और अंत में तत्वों में ही समाहित हो जाते हैं। तो हमने देखा आज शिव स्वरोदय का ये चौथा श्लोक, जिसमें भगवान शिव ने माता पार्वती को तत्वों के विषय में बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान दिया है। इसी प्रकार हम पूरे शिव स्वरोदय को धीरे-धीरे पढ़ेंगे और समझेंगे। अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। देखते रहिए ज्ञान गंज।